हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी और कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारियां। तो राजस्थान पुलिस के लिए सुपरफास्ट मॉडल पेपर नंबर आठ है। दस मिनट का समय आपके पास और टॉप आपको साठ क्वेश्चंस के आंसर दे रहे हैं। टारगेट रखते हैं आज का पैंतालीस क्वेश्चन का। तो लाइक शेयर आप जरूर कर दीजिए ताकि एग्जाम से पहले पहले सौ टेस्ट करने हैं ऐसे। और पीडीएफ अगर लेना चाहें तो टेलीग्राम पर, जिसका लिंक है Prahlad Saran सर के नाम से। तो चलिए करते हैं शुरुआत। क्वेश्चन नंबर एक, पहला है सरिस्का अभ्यारण्य की काली घाटी में किस पक्षी का घनत्व है पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा है? तो सरिस्का मोर के लिए प्रसिद्ध है और ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आया भी कि सबसे ज़्यादा मोर राजस्थान में कहाँ पर है, सरिस्का अभ्यारण्य में। सागवान के वनों का राज्य का एकमात्र अभ्यारण्य कौन सा है? सागवान वन होते हैं सीता माता अभ्यारण्य में, जो चित्तौड़गढ़ में और प्रतापगढ़ में है। अगर आपसे जिले का पूछे तो बांसवाड़ा याद रखना कि कौन से जिले में होते हैं, तो बांसवाड़ा जिले में। और अगला क्वेश्चन है कि निम्न कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? अरब सागर में माही नदी गिरती है, ठीक है। बाकी बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र का हिस्सा है, तो सी आपका सही। ढाई दिन के झोंपड़े का निर्माण किसने करवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था, तो राइट आंसर आपका सी। वहां पर पहले एक संस्कृत पाठशाला हुआ करती थी जिसका निर्माण करवाया था विग्रहराज चतुर्थ ने। अगला है कि जाजम छपाई का संबंध कहाँ से है? तो ये चित्तौड़गढ़ में है। और निम्न में से किस चित्रकला शैली में पशु पक्षियों को विशेष स्थान मिला है? पशु पक्षियों की चित्र शैली किसे कहते हैं? बूंदी चित्र शैली को, डी आपका सही। गुलाब खां का मकबरा कहाँ पे बना हुआ है? तो गुलाब खां का मकबरा जोधपुर में है। और मेवाड़ के अरावली क्षेत्र में भील जाति का लोकनाट्य कौन सा है? गौरी लोकनाट्य। लोकनाट्यों का मरुनाट्य भी कहते हैं और एकमात्र लोकनाट्य जिसका आयोजन दिन में होता है। वर्धा से राजस्थान केसरी समाचार पत्र का संपादन किसने किया था? विजय सिंह पथिक, जिनका वास्तविक नाम भूप सिंह है। और ये राजस्थान सेवा संघ की स्थापना हुई थी वर्धा में, एक आपका सही। राजस्थान में ऊंटों के देवता के रूप में किसकी पूजा की जाती है? तो पाबू जी की। और पाबू जी को लक्ष्मण जी का अवतार, पलेग रक्षक देवता भी कहते हैं। और ऊंट पालक जाति है रायका जाति। जीण माता का मंदिर राजस्थान में कहाँ पे बना हुआ है? तो रेवासा सीकर में, एक आपका सही। और दयालदास ख्यात निम्न में से किस रियासत के शासकों का वर्णन है? तो बीकानेर के शासकों का। अगला है कि मुंशी महारानी की छतरी कहाँ पे बनी हुई है? तो अलवर जिले में है, एक आपका सही। और दिलवाड़ा स्थित आदिनाथजी मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? विमल शाह ने करवाया था, एक आपका सही। दिलवाड़ा पाली में पांच मंदिरों का समूह है यहाँ पर। इनमें से कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? जो सही सुमेलित है, हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छिहत्तर में, खातौली का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ सत्रह में, सही है। तराइन का हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे और सेकंड ग्यारह सौ बानवे, खानवा का हुआ था पंद्रह सौ सत्ताईस में, तो बी सही है। अगला है कि रणथंभौर के चौहान वंश के संस्थापक कौन है? गोविंद प्रथम है, जिन्होंने ग्यारह सौ चौरानवे में स्थापना की थी। अंतिम शासक थे हमीर चौहान। और अगला है कि हरिकेली नाटक की रचयिता कौन? हरिकेली नाटक लिखा था विग्रहराज चतुर्थ ने संस्कृत भाषा में।
उन्नत किस्म की ऊन भारत की किस किस्म की भेड़ से प्राप्त होती है? तो चोकला नस्ल की भेड़। आप बताएंगे चोकला नस्ल की भेड़ राजस्थान में कहां पर है। अगला है कि प्रसिद्ध स्तंभों या मीनारों और उनके स्थानों का जोड़ा है तो कौन सा सही नहीं है? विजय स्तंभ चित्तौड़गढ़ में है, ठीक है। इसरलाट जयपुर में है, ये भी ठीक है। गमता गाजी जोधपुर में, ये भी ठीक है। नेहर खां की मीनार जो है ये ये डी हो जाएगा आपका राइट। पंचायती राज का सबसे पहले शुरुआत कहाँ से हुई थी? पंचायती राज सबसे पहले राजस्थान में और दो नंबर पर आता है आंध्र प्रदेश। बांगड़ प्रदेश के अंतर्गत कौन कौन से क्षेत्र आते हैं? वागड़ प्रदेश कहा जाता है डूंगरपुर बांसवाड़ा एरिया को और इन दोनों के बीच बीच के भूभाग को कहते हैं मेवल। राजस्थान का प्रथम जंतुआलय कौन सा है? पहला जंतुआलय जयपुर में। आप कमेंट करके बताएंगे इसकी स्थापना कब हुई थी। और विख्यात गणेश जी का प्रसिद्ध मंदिर किस राष्ट्रीय उद्यान में है? त्रिनेत्र गणेश जी का मंदिर आता है रणथंभौर सवाई माधोपुर में, सी आपका सही। राजस्थान के किस जिले में मुर्गी अंडे और ब्रायलर उत्पादन अधिक होता है? तो मुर्गियां ज्यादा अजमेर में है, अंडों की टोकरी कहते हैं अजमेर को, डी आपका सही। और राज्य में बकरी विकास केंद्र कहां पर स्थापित है? तो ये रामसर में है, एक आपका सही। अगला है कि राजस्थान में इंडियन मेरिनो भेड़ की कौन सी नस्ल कहलाती है? इंडियन मेरिनो कहते हैं चोकला को, जिसको शेखावाटी भी कहते हैं क्योंकि शेखावाटी में होती है ये। राजस्थान में भैंस की एक ही नस्ल प्रसिद्ध है और वो कौन सी? मुर्रा नस्ल भैंस की प्रसिद्ध है, बी आपका सही। राजस्थान का कौन सा पशु सर्वाधिक संख्या में पाया जाता है? तो बकरियों के मामले में एक नंबर पे है, सबसे ज्यादा बकरी है बाड़मेर में, सबसे कम है धौलपुर में। और राजस्थान में राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र की स्थापना कहां पर की गई है? सेवर भरतपुर में उन्नीस सौ तिरानवे में, याद रखना पूछा गया है। शेखावाटी क्षेत्र में किस नृत्य में ख्याति इज्जत की है? तो शेखावाटी में कच्ची घोड़ी नृत्य है, गीदड़ नृत्य है, चंग नृत्य है, डप नृत्य है, लहूर नृत्य है, तो राइट आंसर डी है। आधुनिक राजस्थान में आज भी ग्रामीण क्षेत्रों में बाल विवाह किस अवसर पर किया जाता है? तो सर्वाधिक बाल विवाह जो होते हैं वो होते हैं अक्षय तृतीया को, आखाती जिसे कहते हैं, सी आपका सी, एबूद सावा। हजरत खां मोइनुद्दीन चिश्ती के गुरु कौन रहे थे? तो शेख उस्मान हारूनी चिश्ती रहे थे, सी आपका सही। और निम्बार्काचार्य संप्रदाय की मुख्य पीठ कौन सी है? तो निम्बार्क संप्रदाय की पीठ है सलीमाबाद अजमेर में, जिसकी स्थापना की थी परशुराम जी ने। राम स्नेही मत के प्रवर्तक कौन थे? राम स्नेही संप्रदाय चलाया था रामचरण जी ने, जिनका वास्तविक नाम था रामकिशन जी। मुख्य पीठ है शाहपुरा भीलवाड़ा में, जिसे रामद्वारा कहते हैं, और फूलडोल उत्सव होता है। दादूपंथियों का मुख्य तीर्थ है नारायणा। नारायणा किस जिले में? जयपुर में आता है। नारायणा दादू दयाल जी ने, दादू दयाल जी जिन्हें राजस्थान का कबीर कहते हैं। वल्लभ संप्रदाय का राजस्थान में प्रसिद्ध केंद्र कौन सा है? वल्लभ संप्रदाय की मुख्य शाखा है नाथ द्वारा श्रीनाथ जी का मंदिर, जहां पर कृष्ण भगवान के बाल रूप की पूजा होती है। निम्न में से राजस्थान की प्राचीनतम निवासी कौन सी? भील सबसे प्राचीन है और जनसंख्या के मामले में ज्यादा मीणा है। अगला कि बनिया किस फसल का ग्रामीण नाम है? तो कपास को कहा जाता है, बी आपका सही। और अगला है कि चंग नृत्य राजस्थान के किस क्षेत्र का लोक नाट्य है? चंग नृत्य होता है शेखावाटी में, चंग नृत्य है, गिद्दड़ नृत्य है, कच्ची घोड़ी नृत्य है। और कू किससे संबंधित है? कू कहा जाता है घर को, और भील जनजाति का जो घर होता है वो कू कहलाता है, सी आपका सही।
राजस्थान का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? पहला राष्ट्रीय उद्यान है रणथंभौर, पहली बाघ परियोजना भी है। और अगला है कि राजस्थान में स्थापत्य कला का जन्मदाता या जनक किसे कहते हैं? महाराणा कुंभा को कहा जाता है, एक आपका सही। अगला है कि अकबर के नवरत्नों में राजपूताना के कौन से कवि थे? तो नवरत्नों में जो कवि थे वो थे अबुल फजल जी। और शासक की बात करते हैं राजस्थान के कौन से थे? तो मानसिंह थे। राजस्थान में राठौड़ वंश के संस्थापक कौन है? राठौड़ों की स्थापना की थी राव सीहा ने, राव सीहा ने। और राठौड़ों की मारवाड़ किला बीकानेर में भी है, जिसकी राव बीका ने की थी। किशनगढ़ में किशन सिंह ने की थी। और अगला क्वेश्चन आपका है, भरतपुर, करौली, धौलपुर क्षेत्र को प्राचीन समय में किस नाम से जाना जा-, जाता था? तो सूरसेन जनपद का हिस्सा थे भरतपुर, करौली और धौलपुर वाला एरिया, तो राइट आंसर आपका एक है। अगला है कि चित्तौड़गढ़ की स्थापना किस मौर्यकालीन शासन ने की थी? चित्तौड़गढ़ की स्थापना कहते हैं चित्रांगद मौर्य ने की थी। चित्तौड़गढ़ का किला बनाया था। अंतिम शासक थे मानसी मोरी, मान मोरी, सॉरी मान मोरी, जिसको बप्पा रावल ने हराया था। निम्नलिखित में से नगर और संस्थापक का जोड़ा है जो गलत है उसकी पहचान करनी है। अजमेर की स्थापना की थी राजा अजय राज ने 1113, ठीक है। जयपुर की स्थापना सवाई जयसिंह सेकंड ने की थी, ठीक है। बीकानेर की राव बीका ने की थी, ये भी ठीक है। भरतपुर की भरत सिंह ने नहीं की थी, सूरजमल जाट ने की थी, तो राइट आंसर आपका डी है। विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला कहां पर बढ़ता है? खेजड़ली जोधपुर में बढ़ता है, ठीक है। 1730 की घटना अमृता देवी विश्नोई आपको याद होगी, अभय सिंह के शासनकाल में। अगला है कि जुमिक प्रणाली के द्वारा कृषि राज्य के किस क्षेत्र में होती है? तो डूंगरपुर में, बांसवाड़ा और डूंगरपुर दक्षिणी राजस्थान में, इसे राजस्थान में कहते हैं वालरा कृषि, वालरा कृषि कहलाती है। और वालरा एक नृत्य भी है ग्रासिया जनजाति का। अगला है कि विश्व का दुर्लभ पक्षी साइबेरियन क्रेन किस अभ्यारण्य में देखने को मिलता है? साइबेरियन क्रेन है घना पक्षी अभ्यारण्य केवलादेव अभ्यारण्य भरतपुर का, जो राजस्थान के एक रामसर साइट भी है, पक्षियों का संरक्षण स्थल भी कहलाता है। राजस्थान का सबसे निकट बंदरगाह कौन सा है? सबसे नजदीक है कांडला। कांडला कहां पर है? ये गुजरात में है, तो राइट आंसर सी है। अगला है कि राजस्थान में सर्वाधिक और न्यूनतम औसत वार्षिक वर्षा किस जिले में है? सबसे ज्यादा होती है झालावाड़ जिले में, सबसे कम होती है जैसलमेर की। और स्थान की बात करें तो सबसे ज्यादा होती है माउंट आबू में और कम होती है सम में। सम जैसलमेर में आता है, माउंट आबू सिरोही में है। अगला है कि सबसे अधिक मात्रा में सोडियम सल्फेट किस झील में बनाया जाता है? सोडियम सल्फेट बनता है डीडवाना में। और सबसे बड़ी खारे पानी की झील है सांबर, जहां पर सर्वाधिक नमक का उत्पादन होता है, तो डीडवाना नागौर में है। पचपदरा जो है ये बाड़मेर में, फलौदी जोधपुर में। राज्य में आंतरिक जल प्रवाह की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? घग्गर नदी है, जिसे राजस्थान का शोक, हाकरा नदी, लेटी नदी, तर नदी भी कहते हैं। और सबसे छोटी है कांतली नदी।
सॉरी, काकनी, कांतली नहीं, काकनई नदी है जैसलमेर की, जिसे मसूरदी नदी भी कहते हैं। ये सबसे छोटी है, कांतली तो सीकर में है। अगला है कि कामधेनु किस नदी का उपनाम है? कामधेनु चंबल नदी का, जिसका उद्गम जानापाव की पहाड़ियां एमपी से होता है। और नेक्स्ट की नागपहाड़ कहाँ पर है? नागपहाड़ है अजमेर और पुष्कर के मध्य, अजमेर पुष्कर के मध्य और अजमेर के पश्चिम में याद रखेंगे, यहीं से लूनी नदी निकलती है। बालू के टीले जो हवा से अपना स्थान बदल देते हैं उन्हें कहते हैं धरियन, गतिशील बालू का स्तूप भी आप कह सकते हैं। कुंभलगढ़ और गोगुंदा के बीच का पठार किस नाम से जाना जाता है? कुंभलगढ़ और गोगुंदा के बीच का पठार कहलाता है भोराट का पठार। तो राइट आंसर आपका एक। आप बताएंगे कमेंट करके कि राजस्थान का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है। अरावली पर्वतमाला की टोटल लंबाई बता दीजिए। अरावली पर्वतमाला की कुल लंबाई है वो है छह सौ बानवे किलोमीटर और इसका राजस्थान में विस्तार है वो कितना है? अस्सी प्रतिशत राजस्थान में है, यानी पाँच सौ पचास किलोमीटर जो है वो राजस्थान में आती है। तो ये थे टॉप साठ क्वेश्चन और साठ में से आपका स्कोर क्या है कमेंट करके बताइए। और एक चीज़ याद रखिए, ऐसी ही सुपरफास्ट सीरीज ग्राम सेवक मेंस के लिए भी है, तो आप दोनों डेली देख सकते हैं। और टॉपिक वाइज डेली एक टेस्ट देना चाहते हैं कि एक टॉपिक के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं, तो रात को डेली आठ बजे हमारा लाइव टेस्ट होता है। और आज का हमारा टॉपिक है राजस्थान की हस्तकला। तो हस्तकला को अच्छे से पढ़ के आना, जितने भी क्वेश्चन बनेंगे एक ही वीडियो में कवर कर लेंगे। पीडीएफ लेनी है तो टेलीग्राम पर, जिसका लिंक है Prahlad Saran सर के नाम से, और ये इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज है, यहाँ पर भी ज्वाइन कर लीजिए। अगर आपको कुछ पूछना हो, बताना हो, कुछ सुझाव देना हो, जो भी आपके आइडियाज़ हैं। और एक चीज़ और, अगर आपको इस सीरीज से फ़ायदा हो रहा है, लगता है कि कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपके कवर हो रहे हैं, रिवीजन हो रहा है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं, ताकि डेली इसी प्रकार की एक एक सीरीज हम कवर करें, क्योंकि थोड़े थोड़े क्वेश्चन से भी एग्जाम तक बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हो जाएंगे और रिवीजन करने के लिए आपको पीडीएफ ही मिलती रहेगी। Thank you.